इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि पुलिस वाला किसी महिला को धकेलते और पीटते नजर आ रहा है बताया जा रहा है कि ये वीडिये यूपी के गोड़पूर का है इस वीडियो से मिली जानकारी के मुताबिक महाश्यवराती पर मंदिर के बाहर दुकान लगाने वाली महिलाओ को हटाया जा रहा था आरोप है कि इस दौरान एक दरोवा महिलाओ को पीटने लगा रिपोर्ट्स के मुताबिक वीडियो राजखार थाना छेतर के मुतिशर नात मंदिर का बताया जा रहा है वीडियो में महिला को पीटते आरोपी पुलिस वाली का नाम हुवर गौरफ सिंग है जो ट्रांसपोर्ट नगर चौकी निंशाज है इस वीडियो में मंदिर के बाहर पूजा की सामगली बीचने के लिए कई दुकानदार अपनी दुकान लगाए बैचे हुए है उनमें से कुछ महिलाए भी हैं इसी बीच कुछ पुलिस वाले दुकानदारों को हटाते हैं पुलिसर महिलाओं के बीच बहस होने लगती है कोई महिला पुलिस टीम को कुछ कहती सुनाई दे रही है इसी बीच इसके बाद धरोगा एक महिला को जबर्दस्ती खीचते और मारपीट करते हुए इस वीडियो में दिख रहा है वीडियो में चीखने के भी आवाज आ रही है वहीं वीडियो वाइरस बुने के बाद समाजवादी पार्टी के मीडिया सेल ने वीडियो शेयर करते हुए योगी सरकार पर निशाना साता है उन्होंने लिखा है आज सुबा गोरगपूर के मित्रिशित नात मंदिर में दुकान लगाने वाली महिलाओ को योगी सरकार के बेलागाम पुलिस स्कूर गोरफ सिंग ने थपपरों से पीचा और भद्दी भद्दी जाकी सूचक गालिया दी योगी सरकार के नारी सम्मान, नारी अस्मित, नारी सुडक्षा के दाओ का गोरफूर मॉडल है पर गोरफूर पुलिस की योर से ट्वीट पर जानकालीं दी गई है कि गोरफूर सिटी सिटी द्वारा इस मामले की जाज की जा रही है जाज के बाद जरूरी एक्शन गिया जाएगा आपको बताने की गौरपूर SP City कृषिन कुमार ने बताया है कि मामले की जाज अभी चल रही है उन्होंने कहा है कि वीजियो काई खिस्ता वाइरल किया जा रहा है उसे काट करके वाइरल किया जा रहा है SPC City के मताबिक उत्विशरनात मंदी पर स्याजोगी की कार्यकर्म के लिए शुरक्षा की डिस्ती से पुलिस बाहर लगाने वाले दुकानों को खचा रही थी लेकिन इस दौरान उस महिलाये दुकानदार नहीं हटाने दे रहे थे उन्होंने कहा कि हाला कि इस दौरान पुलिस को अपना आपा नहीं होना चाहिए था इसकी जाज की जाएगी लेकिन इस वीडियो में पुलिस दौरान महिला के साथ बहवार वो किसी भी हालात में सभी नहीं है चाहे वो सीम की सुरक्षा का हवाला दिया जाए लिकिन ऐसा किसी भी महिला या पुलिस के साथ पुलिस दौरा किया जाना बेल्कुल भी सही नहीं फिल्हाल इस खबर में इतने ही ऐसे और दमाम खबरों के लिए पने रहे तक आप के साथ चैनल को लाइक सब्सक्राइबर शेयर करने ना भूले चुक्रिया झाल